ओम शांती एक चार दो हजार तेईस की साकार मुरली मीठे बच्चे लक्ष सोप से आत्मा रूपी वस्तर को साफ करो अंदर में कोई भी मैल नहीं रहनी चाहिए प्रश्न पुरुशार्थी बच्चे कर्मों की किस गुह गती को जानते हुए पुरुशार्थ में सदा तत पर रहते हैं उत्तर आत्मा पर अनेक जन्मों के पाप कर्मों का बोज है अनेक कड़े संसकार हैं उन संसकारों को बिगर योग के परिवर्तन नहीं किया जा सकता आत्मा पाप कर्म करते करते पिल्कुल मैली हो चुकी है इसलिए इसको साफ करने की महनत करनी है वह याद के सिवाए साफ नहीं होगी याद में तूफान भी आएंगे लेकिन कितने भी तूफान आएं वह पुरुशार्थ में सदा लगे रहेंगे गीत मैं एक नन्हा सा बच्चा हूँ ओम शांती धारणा के लिए मुख्य सार पहला श्रीमत पर पूरा नस्ट मोहा बनना है परहेज और युक्ती से चलना है रजिस्टर खराब होने नहीं देना है दूसरा नीद को जीतने वाला बन अमरत वेले विशेश आत्मा को साफ बनाने के लिए बाप की याद में रहना है ज्यानियोक से आत्मा को पावन बनाना है वरदान एक ही संकल्प में इस्थित हो महान तीर्थ की प्रत्यक्षता करने वाले यह आबू विश्व के लिए लाइट हाउस है इस महान तीर्थ की प्रत्यक्षता करने के लिए सर्व ब्रामन बच्चों का एक ही संकल्प हो कि हर आत्मा को यहां से ठिकाना मिले सबका कल्यान हो जब यह शुब आशाओं का दीपक हर एक के अंदर जगे सबका सहयोग हो तब कारे में सफलता हो सबके मन से यह आवाज निकले कि यह मेरी जिम्मिवारी है जब हर एक स्वयम को ऐसा जिम्मिवार समझेंगे तब प्रत्यक्षता की किरन अब्बा के घर से चारों ओर फैलेगी स्लोगन अंतरमुक्ता की विशेषता को धारन कर लो तो सर्व की दुआएं मिलती रहेंगी अच्छा उम्शांती आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं हो पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा अब टेलीग्राम चैनल पर ब्रह्मा कुमारीस टीवी इसमें आप मुरली को पढ़ भी सकते हैं और PDF डाउनलोड कर सकते हैं संपूर्ण मुरली की और साथ साथ ओडियो MP3 भी डाउनलोड करकर सुन भी सकते हैं उम्शांती